ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।
Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को कोविड नियंत्रण के लिए देश भर के साथ साथ WHO से भी सराहना मिल चुकी है और अब एक बार फिर टाइम्स मैगज़ीन ने सीएम योगी के कोरोना नियंत्रण के लिए उठाए गए कदमों की तारीफ की है। दरअसल टाइम्स मैगज़ीन में एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई है, जिसमें उत्तर प्रदेश में कोरोना नियंत्रण के कामों को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व वाली सरकार की सराहना की गई है। दरअसल न्यूयॉर्क में आधिकारिक रूप से पब्लिश होने वाली मार्क बेनिओफ की Time Magzine ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के कोरोना के दौरान किए कार्यों पर रिपोर्ट प्रकाशित की है। कोरोना को खत्म करने के लिए वैक्सीनेशन की प्रक्रिया शुरू करने से पहले आज से पूरे देश भर में कोरोना वैक्सीनेशन का ड्राई रन शुरू कर दिया गया। Uttar Pradesh के सभी पचहत्तर जिलों में आज वैक्सीनेशन का मॉक ड्रिल शुरू कर दिया गया, जिसमें प्रदेश का पूरा स्वास्थ्य अमला ही नहीं बल्कि खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी वैक्सीनेशन के ड्राई रन का निरीक्षण किया।
कोरोना की वैक्सीन लगवाने की रिहर्सल कर रहे ये हैं गोरखपुर के सी एम ओ सुधाकर पांडे और ये तस्वीरें हैं गोरखपुर के जिला महिला अस्पताल की, जहां पूरे प्रदेश के साथ कोरोना वैक्सीनेशन के ड्राई रन की विधिवत शुरुआत हो गई।
कुछ दिन पहले लखनऊ में ड्राई रन कराया गया था प्रयोग के रूप पे। आज पूरे प्रदेश में ड्राई रन कराया गया है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्वयं राम मनोहर लोहिया अस्पताल में जाकर ये ड्राई रन का पूरी अपनी प्रक्रिया स्वयं देखी, प्रत्येक प्रक्रिया का अवलोकन किया और उन्होंने जानकारी ली कि ये वैक्सीन लगाने की जो प्रक्रिया है वो किस प्रकार से करी जाएगी ताकि उसमें कोई कमी ना छूटे। उन्होंने ये भी निर्देश दिया है कि वैक्सीनेशन करने में भारत सरकार द्वारा जारी किए गए प्रोटोकॉल का पालन होगा और जो क्रम भारत सरकार ने तय किया है, जिस क्रम में वैक्सीनेशन होगा, जिस क्रम में वैक्सीन लगेगी, उस क्रम को किसी भी हालत में किसी के भी दबाव में उसको बदला नहीं जाएगा।
गोरखपुर के साथ ही प्रदेश के सभी जिलों में मंगलवार से स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना वैक्सीन का ड्राई रन शुरू कर दिया है। लखनऊ में बारह जगहों पर कोरोना वैक्सीन का ड्राई रन किया गया, जिनमें से राम मनोहर लोहिया इंस्टीट्यूट में बने कोरोना वैक्सीन सेंटर में खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जाकर ड्राई रन और वैक्सीन लगाने की तैयारियों का मुआयना किया।
कोविड वैक्सीन के ड्राई रन के दूसरे चरण में आज खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान में निरीक्षण करने के लिए पहुंचे और वहां पर जो ड्राई रन की पूरी तैयारियां हैं देखी। और अब आप देख सकते हैं कि इस समय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो हैं वो ड्राई रन का निरीक्षण करने के बाद राम मनोहर लोहिया संस्थान से वापस निकल रहे हैं। यहाँ पर आने के बाद मुख्यमंत्री ने ड्राई रन को लेकर जो तैयारियां की गई थी, जिस तरह से यहाँ पर अलग अलग कमरे बनाए गए थे, उनके बारे में जानकारी ली।
प्रदेश भर में शुरू हुए वैक्सीनेशन के ड्राई रन से पहले सरकार ने सभी जिलों में वैक्सीन सेंटर पर तैयारी चुस्त दुरुस्त रखने के निर्देश दिए थे। इसके बावजूद वाराणसी में ड्राई रन के पहले दिन ही जिला स्वास्थ्य विभाग की तैयारियों की पोल खुल गई, जब महिला चिकित्सालय में एक कर्मचारी साइकिल पर कोरोना वैक्सीन लेकर पहुंच गया। हालांकि वाराणसी के अलावा प्रदेश के लगभग सभी जिलों में वैक्सीन के ड्राई रन के दौरान व्यवस्थाएं सही पाई गईं। वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि आने वाले दस दिनों में वैक्सीन उपलब्ध हो जाएगी, जिसके बाद पूरे प्रदेश में विधिवत कोरोना वैक्सीन लगवाने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। Bureau report, A B P Ganga.
इधर स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि कोरोना वैक्सीन को मंजूरी मिलने के दस दिन बाद रोल आउट हो सकती है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने कहा कि सरकार दस दिनों के अंदर कोरोना वैक्सीन को रोल आउट करने को तैयार है। चूंकि अब कोरोना वैक्सीन को मंजूरी मिल चुकी है, अब दस दिनों के अंदर टीकाकरण कार्यक्रम शुरू हो जाएगा।
This is, as a district magistrate, I can then allocate कि मेरे जिले में इन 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 स्थानों पर वैक्सीनेशन की कार्रवाई इन इन तारीखों को होगी। एक वैक्सीनेशन सेशन में सौ लोग आएंगे या दो सौ लोग आएंगे, as the case may be. तो सेशन एलोकेशन की जो पूरी प्रक्रिया है वो भी डिजिटली होगी। बेनिफिशरी को वैक्सीनेशन हुआ ये भी डिजिटली कैप्चर किया जाएगा और उसको अगला डोज लेने के लिए कब आना है ये इन्फॉर्मेशन भी उसको डिजिटली दी जाएगी। बेनिफिशरी को एक्नॉलेजमेंट जाएगा कि धन्यवाद, आज आप यहाँ उपस्थित हुए और आपने फलाने वैक्सीनेटर से फलाने साइट पर पहला डोज वैक्सीनेशन का ले लिया। फिर उसमें प्रावधान है कि यूनिक हेल्थ I D भी जनरेट की जा सकती है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।